चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे आपके NCRT बुक्स के बारे में इसमें आपकी जो राजनीतिक सिद्धान थे पॉलिटिकल थे हुई है उसी पर चर्चा कर रहे हैं इसमें आपके 5 चेप्टर हम लोग खतम कर चुके हैं और 500 चेप्टर आप सोचें कि बहुत ही महत्पूर स्थां रखते हैं आपके लिए अगर आप स्टेट PCS की तयारी कर रहे है तो मुझे बताने की जरूरत भी नहीं है कि आपको NCRT क्यों पढ़ना चाहिए और कितनी मात्पों हैं आपके लिए तो समय रहती हुए आप लोग कप्छा चटवी से लेकर 12 तक की सभी बुक्स और याद रखिए मुझे ऐसा कोई सब्द नहीं दिखावी तक जो आपको समझाने की इसमें जरूरत पढ़े आप अपने आपसे भी NCRT बुक्स को कवर कर सकते हैं इसमें आपको किसी की कोई मदद की जरूरत नहीं पढ़ेगी बहुत ही साधरन सब्दों में लिखी गई ह ठीक है लेकिन एक बार विस्तार से जरूर पढ़े एक से दो बार क्योंकि आप लोग क्या करते हैं कि सौर्ट नोट्स देखने में ध्यान देते हैं कि NCRT के भी सौर्ट नोट्स मिल जाएं और हम उनसे भी पढ़ लें तो ऐसा मत करिएगा पहले आप लोग विस्तार से भासा नहीं दे गई है आप जानते हैं लेकिन अन समिधान के भाग दो में आपको देखने को मिलीगा कि अंचएथ पांसति प्स ते लेकन ग्यारवे उनसे तर इसमें आपको एकल नांगरिक्ता का प्रावदन रखा गया है एकल नागरिकता का कहने का मतलब यह है कि आपकी भारती है नागरिक्ता हो गई अमेरिका जैसा नहीं है कि अमेरिका में इस्टेट की अलग होती है शेंट्रल की एक तरह से अलग है नागरिक्ता वहाँ दोईरी नागरिक्ता का प्रावदा है लेकिन हमारे यह एक ही का है, ठीक है? हमारे राज्यों की कोई नागरिकता नहीं है आप, और एक बात, जनसंख्या और नागरिकता में भी फ़र्क होता है, जनसंख्या में आप देखते हूँगे कि बाहरी लोगों को भी काउंट कर लिया जाता है, जो विदेशी हैं उन्हें भी हम लोग जोड लेते हैं आप देखते हूंगे जण गरना अधिकारी आता है तो आपसे पूंच लेता है कि कितने लोग हैं आपके घर में कितने बच्चे हैं कितनी महिलाएं कितने पुरोस हैं और वोटर कायड़ी या कोई भी नहीं मांगता है वो वो कि बल मौकिक कि बोटर कायड़ काफी होना चाहिए क्योंकि आप सोचिए कि अगर हम नेता चुन सकते हैं उस बोट से तो भारती नागरिक क्यों नहीं होना चाहिए क्यों नहीं हो सकते हैं अब कई लोगों का तर्क है कि वो फरजी बनवा लेते हैं लोग तो देखिए अलग प्रॉबलम लेकिन इतना होना चाहिए क्योंकि देखते हैं कई जगे आप देखते हैं बाड में बहर जाते हैं कई लोग आप अपना जनम्तिती याद नहीं होती है वो कहां से कर पाएंगे तो यह भी प्रॉबलम देखी जाती है चलिए नागरिक्ता पर एक बिस्तार से बात कर लेते हैं लोग क्योंकि अभी आपने देखा है काफी चर्जा में बना गुए है हमने अपनी बाद नागरिक्ता की सोपिशिद परिवासा से सुरूप करें कि नागरिक्ता यह एक राजनितिक समदाय की पूण्ड और समान सदस्ता है इस अध्याय में हम यह चानवीट करेंगी कि आज नागरिक्ता का सही सही अर्थ क्या है इसके बाद हम उन बहसों और संगर्सों पत्रिष्टी बात हों करेंगे जो पूण्ड और समान सदस्ता की व्याक्या की संदर्म में चल रहे हैं अंगले परिष्ट में नागरेक और राष्ट के वीच संबंद तथा विवेन देशों में स्वीकित नागरेक्ता की कसोटी पर हम लोग चल चाहूगी नागरेक्ता की लोकतांत्रिक सिध्धानतों का नहतार्थ है कि नागरेक्ता सारवों होनी चाहिए क्या इसका अर्थ है कि पिदेग व्यक्ती को किसी ना किसी राष्ट का सदस्मा लेना चाहिए ऐसी हालत में हम तमाम राष्ट वी लोगों की अस्तित की व्याक्या कैसे करेंगे इस मुद्दे पर बात के परिशेद में विचार किया जाएगा आखरी परिशेद में बैस्विक नागरिक्ता की मुद्दे पर विचार होगा क्या इसका अस्तित है और क्या इहराष्टी नागरिक्ता की जगह ले सकती है इस सद्ध्याय को पढ़ने की बाद नागरिक्ता की अर्थ की व्याक्या करने और आज जिन छित्रों में इस अर्थ को विस्तार दिया जा रहा है या चुनोती जी जा रही है उनमें से कुछ पर विचार तरने में समर्द होंगे एक तरह से आप कहिए कि आज हम लोग यही जानने वाले हैं जो आपको पॉइंट बताये गए हैं कि नागरिक्ता कौन होता ह की रूम में की गई है समकाली इन विस्तों में राष्टों ने अपने सदस्तों को एक सामुही के राजनितिक पहचान के साथ कुछ अधिकार भी पिदार किये हैं इसलिए हम समर्द राष्ट के आधार पर हम अपने को भारती या जापानी या जर्मन मानते हैं नागरिक्त अपने राष्ट से कुछ बुन्यादी अधिकारों के अलावा कहीं भी यातरा करने में सहयोग और सुरक्षा की अपेक्षा रखते हैं आप समझ सकते हैं कि लेकिन नागरिक्ता की अगर बात करें हम लोग तो आप समझे कि आपको कुछ इस पेसल अधिकार रहते हैं अब ऐ कि देशी नागरिकों को हम लोग इस पेसल अधिकार नहीं देते हैं समझे रहे हैं आप लोग किसी राष्ट के संपूर सदस होने का मत तब ठीक समझ में आग सकता है जब हम दुनिया भर में उन हजारों लोगों की स्तिती के बारे में सोचते हैं जो दुरभाग बस सरडार अगरती और अवयत पिरवासियों के रूम में रहने के लिए मजबूर हैं क्योंकि उन्हें कोई राष्ट अपनी सदस्ता देने के लिए तेयार नहीं हमारी भादत में भी ऐसी कई लोग आपको देखने को मिलेंगे ऐसे लोगों को कोई राष्ट अधिकारों की गारंटी नहीं देता और वे आम तोर पर आसुरक्षित आसुरक्षित हालात में जीवन यापन करते हैं मन पसंद राश्ट की पूर्ण सदस्ताक उनके लिए ऐसा लक्ष जिसके लिए संगर्स करने को तेयार हैं जैसा कि आए हम मदपुर्ग के फिलिस्तिनी सरडाल्थियों के मामले मे देखते हैं यहाँ भी भी यह मामला चल रहा है नागरिकों को पिदद्ध अधिकारों की सोषपर्ष्ट प्रक्किती बिभिन राश्टों में भिन भिन हो सकते हैं लेकिन अधिकतर लोगतांतरिक देशों ने आज उन में कुछ राजनेतिक अधिकार सामिल किये हैं उधारन और पितिष्ठा की समानता नागरिकों के बन्यादी अधिकारों में से एक है आप समझेए कि देखिए जनसंग्या को कभी भी आप मत कहिए कि पूरी तरह से अधिकार दिये जा सकते हैं जो भारतीयों को एक तरह से भारती हैं नागरिक हैं उन्हें जो अधिकार मिलते हैं वो सभी लोगों को बाहरी लोगों को नी दीए जा सकते हैं, समझ रहा हैं आपलोग, नागरीक आज जिन अधिकारों का प्रेयोग करते हैं, उन सभी को संगर्स के बाद हासिल किया गया है, जन्ता ने अपनी सुधनता और अधिकारों को मुखर करने के लिए कुछ पैरमबिक संगर्स सकती साली राजतनतों के खिलाब चड़े थी, अनेक यूरोपीय देशों में ऐसे संगर्स हुए हैं, उन में से कुछ इंसक संगर्स थी, जैसे 1789 की फ्रांसी सी करांती, एटोपेक आपके लिए बहुत ही महत्कूर है, इसलिए बड़े विस्तार से इसे पढ़ ले अनेक उपनेवेसों में समान नागरेक्ता की मांग उपनेवेसिक सासकों ने सिस्सोतनता हासिल करने की संगर्स का हिस्सा रही है, दच्छड अपीका में समान नागरेक्ता पाने के लिए अपीका की आसोई ताबादी को सत्तारूड गोरे अलब संक्यकों के एकला लंबा सं संगर्ष 1990 की दसक के आराम्द तक जारी रहा है पूर्ष सदस्ता और समान अधिकार पाने का संगर्ष बिश्य के कई हिस्सों में आज भी जारी है अपने देश में महला अंदोलन और दलित अंदोलन के बारे में पड़ा हुआ उनका मकसद अपनी जरूरतों की और ध्यान आक मिली हुई है आप कुछ भी कर सकते हैं कहीं जा सकते हैं कोई संगठन बना सकते हैं मोट कर सकते हैं चुनाव लड़ सकते हैं बोल सकते हैं आप लोग तो आप इतना समझे लिए इतना आसानी से नहीं मिल गया दिखार इसके लिए आप देखेंगे कि कई लोगों ने अपनी बलिदानी दी है, कई लोगों ने अपनी जान गवाई है एक तरह से, आज जो हम खेलने खाने में उम्मर गुजारते हैं, उस समय कई लोगों ने आपकी लिए एक तरह से अपनी जान दे दी, अपने आपको सहीद कर दिया देश के लिए, और अभी भी आप देखते होंगे कि पर कई जगह इस तरह आंदोलन चल रह document की खिलाब होता है तब आंदोलन चलता रहता है मेलाओं के खिलाब जो भी होता है विद्वा उसलों का चलते रहते हैं या यस तरह से आप देकि जब भी कोई topic आपड़ रहे आगर आपको लगता है कि सम Fit से जुड़ा हुए topic है, तो उसे आसपास से जोड जरूर लिया करिएगा, इससे क्या रहता है कि लंबे समय तक हम लोग एक तरह से त्यान भी रख सकते हैं, और जब answer writing कर रहे होंगे, तब हमें और अच्छे से बेतर answer लिखने में मदद भी होगी, क्योंकि हम समाज को भी दे बां-दोलन कर रूप ले लिया, अमेरिका में अभी भी आपको देखने को मिलेगा, जिस तरह हमारे देश में आपको महिलाओं के साथ, या निचली जाती के साथ बेदभाव करते हुए दिखता है, उसी तरह अभी भी कई देशों में आपको इस तरह देखने को मिलेगा, नागरेक ता सरिफ राज्य सत्ता और उसके सदसों के भी सम्मंदों का निरूपन नहीं बलकि उससे अधिक है या नागरेकों के आपसी सम्मंदों के बारे में भी है इसमें नागरेकों के एक दूसरी के पिती और समाज के पिती निश्चित दायत सामिल है इसमें इनमें प्रदाश्ट द्वारा थोपी गई कानूनी बातता नहीं, बल्गी समुझाय के सह जीवन में, सह जीवन में भागेदार होने और योधान करने का नेतिक दायत भी सामिल होता है। ज़ूरतों और आकांचाओं को ख्याल नहीं किया गया है। कि आप सोचे कि दलितों का भी सोचन हो रहा है, आप सोचे उचली जातियों का भी सोचन हो रहा है। आप सोचिए कोई भी समोली चूटा हुआ था, महिलाओं का सोसन हुड़वा है, तो आप समझेए कि जब सब का एक तरश में मंजिल एक ही थी, रास्ते बली अलग अलग हूँ, क्योंकि सोसन सब का हो रहा था, और आजादी सब कोई चाहता था, तो आप देखेंगे कि 1857 तक क कभी हम लोग आजाद नहीं उपाते है, यह हकीगत है, उननीस सो चौरानवे तक दच्छी रफीका में अपनाई गई नीतियों के बारे में, नीचे दिये गए बेवरवी को पड़िये, सोईत लोगों को मत देने, चुनाव लड़ने और सरकार को चुनने का अधिकार था, बेसंपत्ती खरीदने ओ देश में कहीं भी आने जाने के लिए सुतन थे, काली लोगों को ऐसे अधिकार नहीं थी, काली और गोरी लोगों के लिए पिथक मोहले और कालोनिया वसाई गई थी, काली लोगों को अपने पड़ोस की गोरों लोगों की बस्ती में काम करने के ल समुह के अंतरसंबंदों के बारे में क्या बताता है आप आप एक समझ लेजे कि आप समझ लेजिए कि देखी गोरे लोग मतलब आप सुची वहां नागरिक कौन थे मैं नागरिक देती हूँ अफिका-फिका वाले लेकिन यह लोग वहां जाकर एक तरह से बश्च गए थे व उसे ही एक तरह से बोट देने का अधिकार होना चाहिए हमारे यहां बहुत पहले से इस तरह की मांग उठ रही थी लेकिन हमारे जो भी सुतंता सैना नी थे जो भी महान सैने जो भी थे माचमागान देवों फिर चाहे जबालालने रूम वेवेकान नो या कोई भी एक पन्स राषमाग हुआ जो सँषित है कि अ कि माल लेजे अगर आयकर जो डेता हो तो आज हमारे लोगों के साथ जो इस तरह से भेदभाव किया जाता है यह बहुत बुरी तरह से उन्हें अभी भी भी भेत आव कर रहे होते हैं अभी तो कम से कम आप सुचिए कि 5 साल में आपके विधायक साहब आपके दर्वार आ जाते हैं, सर्पन साहब आपके दर्सन कर लेते हैं, लेकिन एक पल आपके लिए आप सोच सकते हैं, कि अगर आपको बोट देने का अधिकार ना होता, तो आपकी कौन सुनता, कोई नहीं स संपत्ती खरी नहीं सकता, चुनाव भी नहीं लड़ सकता है, सरकार को चुन भी नहीं सकते हैं आप लोग, फिर उसका मतलब क्या रहे गए, एक तरह से बंदुगा मजदूर हो गए, आओ कुछ करके सीखें, अपने छित के नागरेकों की गतिविदी के कुछ बैसे उधार अपनाई जा सकते हैं, आप समझे हमारे अगर नांगरिक्ता का पराउधान, बाहरी लोगों से हम उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि देशी एकताव खंडताव असांती को बनाए रखें, अगर विदेशी कोई यहां राखे तो उससे हम उम्मीद नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो हम हमारा नागरेख होगा उससे हम जरूर उम्मीद करेंगे कि वह हमारी पर्यावन की सुरक्षा करें नदिया जो भी सरकारी संपत्य है उनकी रक्षा करें इसलिए आप देखते हैं कि मौलिक कर्तब दिया गया मौलिक कर्तब का सीधा सा मतलब यही है कि आपको कुछ अधिकार भी हैं तो आपके कुछ कर्तब भी हैं उन्हें भी आप लोग समझें संपूर और समान सदस्ता की बात करें अगर आपने कभी भरे रेल के डिपे में बस बस में सफर किया तो आप इस चलन से अवगत होंगे की बेलोग जो प्रवेश पाने के लिए पहले साइद एक दूसरे से लड़ रहे पड़े थे अंदर पहुंचते ही दूसरों को बाहर रखने की सांजी स्वार्थ में सामिल हो जाते हैं जल्दी भीतरी और बाहरी का बेवाजन उभार आता है और बाहरी को खत्री की रूम में देखा जाने लगता है इस तरह की पिक्क्रिया है समय समय पर नगरों पिदेश हो या कभी कभाय तो पूरे राष्ट में चलती है अगर आजीप का चिकिसा या सिप्छा जैसी है और जल्द जमीन जैसे प्राक्तिक संसादन सीमित हो तब बाहरी लोगों की प्रवेश को रोकने की मांग उठने की समावना रहती है भले वे सह नागरे क्यों ना हो आपको मुंबई कर मुंबई वाले के लिए नारा साय याद हो जिससे ऐसी भावनाय प्रिगट हुई है भारत अब इसके विभिन हिस्वों में इस तरह के अने अनेक संकर्स होते हैं इसका अच्छा उधारन आपको मुंबई में देखने को मिलेगा आपने देखा एक खास पार्टी क्या करती थी कि के वल कहती थी बिहार और मद्विदेश बिहार और उत्तर पिदेश से आने वा है क्या मतलब है क्या इसका अरत है होता है कि नांगरिकों को देश में जहां भी जाने चाहे रहने पढ़ने या काम करने का समान अधिकार और उसाथ मिलना चाहिए क्या इसका इसका अरत है कि सभी अमीर गरीब नांगरिकों को कुछ गोनिया दिकार और सुजाएं मिलनी चा कामगारों के लिए विस समात्र का है ग्रेचित में ओसर उपलब्द नहीं होने के कामगार रोजगार की तराष में आप प्रवाज की उर प्रवत्त होते हमें यानि कि अपने सवह से दूतरिय सवह जाते हैं आप देखते हैं कि रमेट कर्मी बंगलोड जैसे सहरों की ओर उमडते हैं केरल की नरसें पूरे देश में कहीं भी मिल सकती हैं सहरों में तेजी से पनपता पनपता भवन निर्मार उद्योग देश के विवन हिस्सों की सेमेकों को आखर सित करता है सड़कादी अगर वो सरजनाओं की परियोजनाओं मे यही है होता है आपने अपने घर या स्कूल के आसपास विवन चित में मजदूरों को देखा भी होगा एक बात और आपको बताओं यह केरल वो राज्य है जिसमें आप देखेंगी स्वास्त विवस्ता में देख लीजिए महलाओं की स्थिती में देख लीजिए आप समझ लीइ 될 युण बेहतर इस्थिती है उसकी। इसकी लिए आप देखेंगे की चिरल के डॉक्तर आपको देशवर में देखने को मिलें और आप सोचिए कि अगर आपको मजदूरों क्या हनत देखनी है तो उततर प्रदेश, पिहार, और मद्ध्विद्यों को देखींगी। य यहीं से आपको फरक दिखता है कि पढ़े लेके होने का और अंबढ़ होने का कितना नुकसान है। ऐसा माना जाता है कि जब आप समझझी कि केरल मा जब बाकि राज्यों में आपके धर्म के नाम पर जाती के नाम पर बोट पड़ते थे ऊस dependent से मुझशा अगर आप इस तरह के मुझशा करेगा तो वो राजजी नहीं, वो देश भी तरक्की करेगा, जो इस तरह के मुद्दों पर बोर्ट बेंक करेगा, बोर्ट राजमी ती चलेगी, समझेगे, आप खुद जानिए कि अगर आपको सिक्षा मिल रही है, बेहतर सिक्षा, तो आप बेहतर कर पाएंगे, और बेहतर आप स विए अगाव, बेहतर संख्या में रोजगार बाहर के लोगों के हाथ में जाने के खिलाफ अकसर इस्थानिय लोगों में तीरोद की भावना पैदा हो जाती है, कुछ नौकरीयां वा या कामों को राजी के मूल नवासी हो, या फिर इस्थानिय बासा को जानने वाले दोलन हमेसा नियाय संगर होते हैं बिल्कुल नहीं एक और बात आपको बता और यही कारण है कि यही मुद्दे रहें जो आपकी छेत्रीय पार्टी हुवर की आई है आप सोची कि अपने छेत्र में आपने इस तरह की मुद्दे उठाय जन्ता ने आपको चाह आपको चुन ल नहीं है चुनाओं को मद्दे नजर रहते हुए उन्होंने का था बाद में उन्होंने किसी पूष्ट निकाली कुछ कॉस्टेबल की साथ जहल पहरी की उसमें आपने देखा हुआ है कि नैपाल और हूटान की लोग की पेपर में सामिल हो सकते हैं मतलग जंता को आपने बे राजनीती होती है इस पर सबसे जानना राजनीती आज समझीए आप लोग इसी पर चल नहीं है यहां भी कुछ टॉपिक है मार्टिन लूथर किंग 1950 का दसक सहिवतराज अमेरिका के अनेक दचली राज्जों में काली और गोरी आबादी के बीच बरकरार और बरकरार विसम होती थी जिन में काली लोगों को अनेक नागरिक और राजनीती का दिकारों से बंचित किया जाता था उन कानूनों में विभिन नागरिक सुगधावन जैसे रेल हो गया बस, रंगसाला, आवास, होटल, रेस्टूरेंट आदी में गोरे और काली लोगों के लिए अलग-अ बेवस्था रहती है, और किसी घचके पदगती आफी लेए सकूल अलग रहती है, और रील पहती है, क्यां आवास में विच्sel रहती हैven मैं तो आप समझी आप क्या फील करते है, मिच्व करते हैं आप अपने आपको बहुत नीचा रखती है, समझाये है एक तरह से आपकी सम्मान की यहां बहुत बुरी तरह से प्रभावित हुता इन कानूनों के खिलाब हुए अंदोलन में मार्टिन लूतर किंग जोनियर अग्णी काली नेता थे उन्होंने इनके खिलाब अनेक आपकट तर्ग दिये पहला आत्म गौरव और आत्म सम्मान के मामले में विस्ति की हरजाती या वर्ड मनुस परावर है दूसरा केंग ने कहा है यह पिताकरन राजनीती के चहर पर सामाजिक कोड की तरह है क्योंकि उन लोगों के वो गैरे मनुविक ज्यानिक जखन देता है जो ऐसे कानुनों के सिकार है आप सोचिए कि आप कहते हैं कि अभी आपने केरल में देखा हुआ कि एक मंदर में क्या रच था क्या था सबरियमाला मंदिर कि महलाओं को एक तरह से उसमें प्रविष करने की अनमती नहीं थी आप खुश सोच के रखिए उनके एक तरह से आत्म संबान कहां रह गया है मतलब पंडित जी जो पूजा कर रहे हैं वो महला से पैदा हो रहे हैं वो सुद्ध हैं और आपके यह महला असुद्ध हैं मैं ऐसे धरम को नहीं मानता हूँ आगर ऐसा धरम है तो ऐसे धरम को कभी खतम कर देना चाहिए बिल्कुँए आप खुछ सोच के देखिए कि हमें महला जनम दे रही है उसे हम क्या कर रहे हैं असुद्ध कर रहे हैं अचुद्ध कर रहे हैं कहां का नहींड़ा और उसके आप सोचिए सुच के देख सकते हैं कि उसकी मतलब अपने आप में क्या फील करती होगी हो कि मतलब हमें यहां प्रविश करने का अधिकार नहीं है तो हर मनुस को किसी भी जाती का और किसी सभी समधाय को अपने सम्माल से जीने और अपने आपको उचा उठाने की कोसित भी करनी चाहिए हो उसे अधिकार भी है मुझे लगता है किंग ने दली दी की पिथक करन की पिथा गोरी समधाय की जीवन की गुडवत्ता भी कम करती है बे इसे उधार्णों से इसफ़ष्ट करते हैं गोरी समधाय ने अदालत की निर्देसानुसार कुछ सामोईक उध्यानों में काली लोगों के उप्रवेस की जागित देने के बज़ए उन्हें बंद करने का फैसला किया है इसी तरह कुछ वैस्वोल टीम टूट गई है क्योंकि अधिकारी काली खिलाडियों को स्विकार करना नहीं चाहते थे तीसरी पिथक करन कानून लोगों की पिथक भी किंतिम सिमाय खीचने और उन्हें देश के ब्यापक हिद के लिए एक दूसरे का सहयूग करने से रोकते हैं इनकार्णों से किंग ने वैस छड़ी और उन कानूनों को खतम कर दिया जाना चाहिए पिथक करन कानुन के खिलाप शंती पोन्ड और आईंशक फिती रोत का आहान किया उन्होंने अपने वहाषर में कआई किया हम अपने रचनात्मक पिती रोत को कभी भी सारे रे नहीं सामें ढाल कर पतन किसकार नहीं होने देना चाहिए आप सोचिए एहिंसागा एहिंसक आंदोलन, सांथी फून एक बहुत बड़ा इस्थान रखता है, हमारे भी देश में देखा है आपने, कि बापु यानि कि गामदी जी ने लाटी लेके चले, आप सोचिए कि एक तरह से आंदोलन में बहुत बड़ा युगदान दिया हुने देखिए एक तरह से आज का बहुत चलती रहती है कि भगसिंग, राजगुरू, सुगदेओ, इनका युगदान जाना था, तो जब आप अगर मुझे लगता है पढ़ते हैं इतिहास आप लोग उन्हें पढ़ाएं, तो आप ये निन्या का सकते हैं कि सब का बराबर तो उसकी आजादी अलग होती है, समझ रहे हैं आप लोग और महत्मा गानदी के राष्टे बढ़ चलकर अगर आजादी मिली तो उसकी आजादी की सकल एक तरह से अलग है, तो किसी के भी एक तरह से युगदान को नकाईए मत पूरी तरह से, और मुझे लगठा है कि हमें अगर भागत सिंग के बारे में गलत बोल रहे हैं, तो हमें कोई अधिकार नहीं है, आप खुश हो चीए हमने क्या उखड लिया, हम कहते हैं कि उस व्यक्ति ने ऐसा गिया था, उसने गलत किया था, आप कहते हैं कि दो देश हो गय थे, पाकिस्तान भारत खुमार्ट दिया आप समझेगे कि आपके घर में अगर भग्मान करे ऐसा ना हो, मैं तो कहता हूँ, एक परिबार में आप सोचिए आपके भाई और आप दोती भाई रहते हैं, दोनों तीनों में ना बंगती हो, और लड़ाई होती हो, तो आपके पिता जी क्या करेंगे, उन्हें बेहतर यही समझेगे, तो यही परिस्तिती एक तरह ऐसे बनी हुई थी वो समय, तो समझेगे, कई उस समय के कारण है आप इतिहास में इसे पढ़ते हैं, तो आप तो मुझी लगता है कि यह पड़े लेके नागरिकता की तरह, नागरिक की तरह बात किया करेगा, बेवकूगों के कामो में आप लोगों को आना ही नहीं है यह तरह से, वो तो कुछ भी कहते रहते हैं, वो केवल WhatsApp और Facebook की दुनिया से ही इतिहास पढ़ते हैं, और आप लोग किताबों से पढ़ते हैं, वो यही फ़र्क रहता है आप में हमें, किसी या अन्य देश में इस्थानी लोगों द्वा अन्य सारवारतिय कामगारों के साथ दुर्वेभार किये जाने पर हम सब गुसने से भरब उठते हैं, संभाववें कि हमें से कुछ या भी मानें कि कुसल और सिख्शित कामगारों को काम के लिए कहीं भी आने जाने का अधिकार है, तो राजocy की इस तरग की कामगारों को जादी में, देश की किसी भी हिस्ते में, काम करने या बसने का अधिकार सामिल है, बिलकुल है, अधिकार आपको देखता होगा, आप कहीं भी जा सकते हैं, Article 19 के तहद आपको अधिकार मिला हुए है, एक अर्ण बाद पर हमें विच्छार करने की जिरूरत है, और वह यह है कि यह गरीब प्रवासी और गुसल प्रवासी को लेकर कभी-कभी हमारी पृतिकी या में अंतर होता है हम अपने इलागों में आने जाने वाले गरीब प्रवासी ओं को हमिशा उस तरह का स्वागातियोग नहीं मांते जिस तरह कुसल और दौलत बंद कामगारों को मांते हैं इसे किसे नुटता है क्या गरीब और आगुसल कामगारों को कुसल कामगारों की तरह देश में कहीं भी रहने और काम करने का समाना दिखा रहे हैं देश के सभी नागरेकों की पूर और समान सदस्पतास के समंदित एकोच ऐसे मुद्धे हैं जिन पर आज हमारे देश में बहेश चल रही है। आप लोगों के एक और बात बताओं यह तो आप सामान जाने करिए कि अमीर का हमिस्ता आप पैसे में है आपके पास तो हजार लोग पूचेंगे भाई कि कुछ मदद चाहिए आप लोगों को तो इसलिए आप लोग सक्सेज हो जाए हर कोई आपको सम्मान करेगा और इसे आप लोग हकीगत समझे लिए कोई भरोसा प्यार म्यार लगाव कुछ नहीं होता है सब दौलत होती है समझे रहे हैं? इस खाए माने आप ना माने साहित मुझे लगता है और एक बात और आप देख रहें कि MPO या कोई भी उठाते हैं तो आप देखते होंगी कि राजिस्थान ने भी इस तरह का मुद्द उठाय था कि अपने सरकारी नाउपनी binary में जो भी राज्जी का नेड़े था उसे रद्द कर दिया गया, क्यूंकि आप देखी आपको एक तरह से बाहरी लोग कहां से, फिर तो एक तरह से आपको यह कि छित्वाद हो जाएगा, कि आप सुची राष्टबाद का कोई मुद्दा ही नहीं रहेगा, हमाज रहे हैं आप ल कर हमारे समिदान में नाग्रेकों के लिए सुनिश्चित की गई, अभी व्यक्ति की सुतंता का एक पहलू है, वार्साते वह पितिवाद दूसरे लोगों या राज के जीवन और संपत्ती को नुपसान नहीं पहुँचाएं, नाग्रेक समूव बनाकर, पिदरसन कर, मीडि से आग्रे कर सकती हैं, या भले ही धीमी पिक्रिया हो, पर इससे कई वार निव नादिक सफलता हैं संभव हों, अगर सभी नाग्रेकों को पूर्ण समान सदस्ता उपलब्द कराने के, दिसा निजदे सिद्धान का अनुपालन सुनिश्चित हो, तो किसी समाज में समय समय प्रवत्पन होने बारी समस्याओं के लिए सर्वमान, समाध्धान और पहुचना संभव होना चालिए, लोकतंत का यह है, एक बुन्यादी सिद्धान थे, कि ऐसे विबादों का समाध्धान, बल परियोग की बजए, संधी वारता, विच्चार वेमस्ती हो, या नाग्रेक के प्रमुप के दायत्तों में से केक हैं, आप लगों को एक और याद रखिए, कि आप जानते हैं कि आपको अधिकार मिले हुए हैं, अगर आपकी अधिकारों का हनन कर रहा है कोई, तो आर्टिकल 32 के तहट आप सुप्रीम कोट जा सकते हैं, आप समझें, इस सुप्रीम को समझें आप लोगों को, समझें आप लोगों, बदना आप सोचिए कि आपको अधिकारों का क्या मतलब रह जाता, कोई भी आपकी अधिकारों से चिपचार करता, आप चुपचाप बैटे रहते, तो इसलिए आपको कुछ और भी प्रावधान रखे गए, चिंतन मंतन, ना राज्यों को विशायक कोलेजियों में बाहरी चात्रों के तरवेस के लिए कोटा निदाय करने की अमती दिल जाने चाहिए, इस तरह की विवस्ता भी है, अभी FBPSC के तैयारी आप लोग कर रहे होंगी, तो उसमें कहा गया था, कि 5% लोगों ही बाहरी लोग सामिल हो सकते अब अमती देश में, समझ रहे हैं आप लोग, जो भी आमें नौकरी थी उसमें भी यही प्रावधन था, कई रार्जों में भी यह प्रावधन आपको देखने को मिलेगा, कई रार्ज खुले हुए हैं, कोई भी आईए, कोई यहां नौकरी कर सकता और एट्चाम दे सकता आप खुछ सोच के देख लिए एक देन के लिए कि अगर जो बाहरी लोग है प्रभासी मजदूर इनके मिना भारत की सहरी यानि की मद्वर्ग के जीवन यापन का एक दिन यानि के इनके देने जीवन चर्या पर क्या प्रभाव पड़ेगा आप समझिए यहां आपको दिखाई दे रहा है यह आपको दिखाई दे रहा है यहां भी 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 आपको दिखाई दे रहा है यह भी यह सब कौन करता है जो यह बाहरी लोग आते है आपके सहर में, आपने देखा होगा खाना बनाने के लिए आपकी बाई रख लेते हैं एक तरह से, बच्चों की देखवाल के लिए आजकल आप लोग कामबाला रख लेते हैं, या कामबाली रख लेते हैं, और भी जो काम सापसपही के लिए भी आप लोग आपने यहां नौ इनमें कौन मजदूरी करेगा, कौन एक तरह से इने बनाएगा, तो इनका भी एक काफी महत्तर है, समझ रहे हैं आप लोगों? समान अधिकार, इस भाग में हम नागरेक्ता के एक अन्य पहलो की तहकीकात करेंगे, क्या पूर्ण और समान नागरेक्ता का अलत्या है कि राजशत्ता द्वारा, सभी नागरेकों को चाहे बे अमीर हों या गरीब हों, कुछ गुनियादी अधिकारों और नियुम्तव जीव इस राज़ते इना सामें से एक है जो सरकार के सामने मोह है, बाये खड़े हुई है, क्योंकि आपने देखा हो गया एक तरफ आपको बड़ी बड़ी आपको मकाम दिखाइ देगे, विलिंग दिखाइ देगी, और एक तरफ आपको दिखाइ देगा जुप değ, जोपड़ी… आपको एक समस्य आए हर सहर में देखने को मिल जाए जाए जिस भी सहर में रहते हैं आस परस इस तरह की जोगडी चो की देखने को मिले। भारत की हर सहर में बहुत बड़ी आबादी जोपर पटीओं और अवैत कप्ची कुछ जमीन पर बसे लोगों की हैं या पिए लोग आपर यार और उपियों की काम अक्सर कम मजदूरी पर्क करते हैं फिर भी सहर की बाकी आबादी उन्हें आवांचरिये महमार की तरह देखती है उन पर सहर की संसादनों पर बोज बनने या पर अपराद या फिर विमारी पहलाने का आरोप मड़ा जाता है और इस तरह की बेदभाव देखा जाता है समझ रहे हैं आप लोग क्या देखा जाता है बेदभाव इस तरह का देखा जाता है जो इस तरह की गंधी बस्तियों में रहते हैं लोग, उनके साथ बेदभाव कलते हैं ये लोग, गंधी बस्तियों की इस्तिती अफ्सर भीवस्त से होती है, छोटे-चोटे कमरों में कई लोग ठोती है, यहां न निजी सौचाले होता है, न जलापुर्थी न सफाई, गंधी पैसों के बीच फेरी वाले चोटे व्यापारी सफाई कर्मी या फिर घरेली नौकर नल ठीक करने वाले या मिस्त्री होते हैं जोपर पट्टियों में बैत बुनाई या कपड़ा, रंगाई, चपाई या फिसलाई जैसे चोटे कारोवार भी चलते हैं जो पर पट्टियों के नेवास्तियों को सफाई या जलबूर्ती जैसी चुगदाय मोहया कराने पर संभावता कोई भी सहर अपेक्चाद करट कम खर्च करता है। आप सोचिए उनकी पास अगर अच्छी इंकम हो रही होती तो वो इस तरह की जिंदगी किस लिए जी रहे होते हैं? आपको सोच के देख सकते हैं? समझ रहे हैं लेकिन एक तरह से योगदान भी बहुत देते हैं आप मानिये या ना मानिये? ठीक है? सहरी गरीवों के आलाद केपिती सरकार स्वेम से भी संगठन और अन्य अजनसियों सहित स्वेम जोपर पट्टी के निवास्तियों में भी जागरूपता बढ़ गई रही है। उत्पीडन से मुक्ती कारोबार चलाने की सकती हांसिल अभी कुछी दिन पहली की बात है मैं बाहर निकला हुगा तो मैंने देखा कि एक नेता जी है वो एक पुलिस वाली को डाट की चले गए गाली गलोच करके जितनी बुरी गाली दे सकते थे उसको दी सब सुनते रह ग और है कि आदमी हमेसा अपने कंजोर को दीखता है दमाने के लिए अपने से जो कंजौर होता है पैंप पूलिस वालों को आप देखते होते हैं कि जब कहीं 《ंगलतीए》 तो यह क्या करते हैं गर में ही गुन्गर्स निकालने लगते हैं एक तरह से निचले लोगों पर ही ए सब्सक्राइब लिए उनके लिए बोट देने जैसे गुनियादी राजनितिक अधिकार का प्रियोग करना भी कठिन हो जाता है क्योंकि मद्दातर सुखी में दर्ज होने के लिए इस्थाईपती की जरूरत होती है अनिदीकित बस्तियों पटरी पर रहने बाले के लिए ऐसा पता पेश करना कठिन होता है हमारे समाज में हास्तिय पर ठेले जा रहे अन इंसानी समों में आधिवासी और बनवासी सामिल है यह लोग अपने जीवन आपने के लिए जंगल और अनप्राक्तिक संसादनों पर निर्वर्थ हैं बढ़ती आबदी और जमीन और संसादनों क कमी के दबाव के कारण उनमें से अनेक की जीवन पतिती और अजीवका संकट में है जंगल और तराहीं छोत्य में खनिच अंसादनों की खनप करने के एक चुप उद्धमियों की यहृत्तों का दबाव आधिवासी और बनवासी लोगों की जीवन पतिती पतिती मुझूद खनेच संसादनों की खनन करने की एक चुप उद्धिमीयों की हित्तों का दबाओ आदिवासी और वर्वासी लोगों की जीवन पद्धिती पद्धिती और अजीब का पर एक अन खत्रा है परेटन उद्धित भी यही करा है सरकारें इस सवाल में जूज रही है कि देश के विकास के को खत्रे में डाले वगर इन लोगों और इनके रहवास की सुरक्षा कैसे करें यह ऐसा मुद्धा है जो सर्फ आदिवासी आवादी नहीं बल्कि सभी न अंग्रेकों को पिरवावित करता है अभी अन्वार निकोवार में आप लोगों ने कुछ समय पहले सुना हुआ कि एक अमीर की ब्यक्ती की मौत हो गई थी वहाँ माद दिया गया थी थी वहाँ के आदिवासी लोगों के दोरा आप समझेए कि अंग्रेजों की समय आप तेख इते होंगे पहले कि कोई भी राजा मारा जाता था उनके चित में चर्चानी नहीं करता था आदिवासीयों से कोई उनका मतलब जाना नहीं रहता था लेकिन अंग्रेजों ने आपने देखा है कि उन्होंने उहाँ जंगल कटाई की या उद्दोग लगाने सुरू कि तो इन में रोस पन हुआ और आपने देखे यह पर कई आपने आंदोलन भी देखे होंगे हो आंदोलन, कोल आंदोलन, समझ रहे हैं? आदिवासीयों की ही आंदोलन थे सभी नाग्रेकों को समान अधिकारों और रसा देने पर विचार करना और सुनिश्चित करना किसी सरकार के लिए आस्नान मामला नहीं होता बेविन समोहों की लोगों की जरूतें और समस्या है अलागला हो सकती है और एक समोह की अधिकार, दूसरे समोह की अधिकारों की प्तीपूल हो सकती है इसे लिए आप देखते होंगे जब भी आपको मौलीक अधिकार मिलते हैं तो उसमें क्या कर दिया जाता है, अपबाद भी जोड़ दिया जाता है, आरक्षन का प्रावदाम रखा गया है, अपबाद आपका एक तरह से देखने को मिलेगा, बच्चों के लिए, महलाओं के लिए विसे स्थिति बना दी जाती है, विसे सुविधा उपलब्द करा दी वहां भी एक तरह से उनकी इस्तिति को देखा जाता है, उनकी जरूरत को देखा जाता है, क्योंकि उन्हें कौन सी सुविधाय मिली हुई है, आप देखते होंगे बस मैं ट्रे रेंड में कहीं भी आप जाते होंगे, तो आरक्षे सीटे मिल जाती है, कई बार, महलाओं के के लिए अलग हैं बुजर्गों के लिए अलग हैं तो उनकी इस्तिती को देखकर आप समझीए कि उसे हम लोग मिलनी चाहिए समझ रहे हैं आप लोग अधिकार उस्वरक्षा फिरदान करना सरकारी नीतियों का मारक दर्सक सिध्धान हो यहां भी आपका कुछ पॉइंट है इसे भी देख लिए नागरेक्ता समानता और अधिकार सरगोच ने अले ने मुंबई के जुपडियों में रहने वालों कि अधिकारों के बारे में का टेस्ट बनाम बंबई नगर निगम पर 1985 में एक महत्मूर फेसला दिया था या आज का वे कारिस्थल कि निकर्ट रहने की विकल्टिव जगए उपलब्द नहीं होने होने के कारण फुटबाद या जोपर पट्टियों में रहने की अधिकार का दावा किया गया था अग कि अगर फुटबाद वासियों को बेदखल करना हो तो उन्हें आसर के अधिकार के तहट पहले बिकल्पिक जगए उपलब्द करानी होगी कहने का मुतलब यह है कि अंच्छे देखकी इसके तहट जीवन जीने का अधिकार है और याद रखिए हमेशा अधिकार भी परिव अधिकार आपको आपको रोजगार का अधिकार मिल जाए और भी आप कहें कि और भी जो भी रहे बिलकुँ स्वास्त का पूरा प्री मुद्दा हो जा है अभी आप देखते हैं सिक्षा का मुद्दा है चैसे लेकर 14 बर्स तक यह आपका मिला हुए आपको 86 पे समिधान संस उतनों ही 22,12 है सिक्षा कब तक बिल्कु सिक्षा किक्षा की आपको तैयारी करने सिविल सरभुस की तैयारी करने आपको फीर सिक्षा का यह आपको अगर कुछ और करना स्वास्त की वेवस्ता चाहिए चाहिए आप ac knead अपन पांच लाग खरतेा आइंस भारत शन्या खरता इस पाइज है कि अधिकार आपको मौलिक अधिकार में जोड़ दिया जाए कि आपको स्वांस्त का अधिकार हो आपको 50,00,00,00,00 करEश होती है नगे आने बाले समय में होते रहते हैं इसलिए तो ना अधिकारों के बारे में जानब कुछ है ना बड़ा मुस्किल लेता है क्योंकि समय सरे पर बदलते रहते हैं इसमें चैनल होता रहता है नए नए अधिकारों और परिवासां गड़ी जाती है अभी आपने देखा केरल में कुछ लंबे रिच का मामला हुआ था उसके बाद UPSC में एक कुश्चन्स बन गया कि आपको अगर मन माननी से साधी करनी है तो कौन सा अधिकार के तहता आप कर सकते हैं आपने देखा होगा आर्टीकल 21 दिया गया था समझ रहे हैं तो इस तरह की कुश्चन्स भी बनते रहते हैं अभी UP सरकार में आप देख रहे होगे कि एक नया कानून ले आ रही है कि ए लेकिन क्या रहता है बोट बेंट के लिए नेता कुछ भी करते रहते हैं यह अपने बाग के नहीं होई तो आपके क्या होगे समय रहे हैं आप राश्टराजी की अधारना अधुनिकाल में विक्सित हुई राश्टराजी की संप्रभूता संप्रभूता और नाग्रेकों क लोकतांत्रे कदिकारों का दावा सरवपित्वम 1789 में फ्रांस्त के किरांतेकारियों ने किया था राश्टराजी का दावा कि उनकी सिमाय असरेट राजशित को नहीं बलकि एक अनौकी संस्किती और सांजा इतियास को भी परिवासित करते हैं राश्टी पैचान को एक झं समूर से जोड़े रहती है एक परिवार को आप सोचिए कि एक कोई ऐसी बिचातधारा रहे कि पूरा परिवार एक रहे समझें अगर सबकी बिचातधारा अलग रही सबका काम अलग रहा तो वो बट चाहेगा परिवार तो आप देखते हैं हमारा समीधान हो सकता है कि समझ रहे ब्रमारे कई जाती की लोग रहते हैं कई सभू रहते हैं कई धरण भी रहते हैं चिस्तों में बढ़ जाएगा आज्याधी की समय है दिरे जो विए से दावर जिसमें आपने देखा है सवदार वनलब भाई पटल ने बहुत बड़ा युगदार किया और हैदराबाद आपने देखा है जुनागर और जम्मु कस्मी लाश्ट तक लड़ती रही कि हम अलग रहेंगे हम पाकिस्तान में सामिल होंगे कोई सुतंत रहना चाहता था उस पर हम लोग बात करेंगे कभी पूरा एक बहस चलेगे देखेंगे अधिक तर आधुनेक राज्य अपने विसे विविन धर्मों भासा और सांस्किति परंपराओं की लोगों को समलिक करते हैं लेकिन एक लोकतांतरिक राज की राश्टी पहिचान में नागरेकों को ऐसी राज की रूम में खुद को पहिचानने की अहमती देता हो लेकिन बेवार में अधिकता देश अपनी पहिचान को इस तरवे परिवासित करने की और अधगसर हैं जो कुछ नागरेकों के लिए राष्ट के साथ अपनी पहिचान कायम करना अन्यों की तुल्ला में आसान बनाता है या राष्ट्या के लिए भी अन्यों की तुल्ला में कुछ लोगों को नंगरिकता देना आसान कर देता है या आपरवासियों का देश होने पर गहरण विखुरण विखुरे अधिक। सच है जैसे कि किसी अन्य देश के बारे में, और यही कारण है कि हमने समीधान का रूप दिया हुआ है, आप सूचिए कि हमारे यह मुसलिम रहते हैं, हिंदूर रहते हैं, सिख, हिसाई, जैन, बोथ, आप समझेए इन में अगर आप सूचिए इनकी सबकी अलग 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 इनकी भावणां की कदर नहीं की जाती, तो यह अलग-अलग हो जाते, भट जाते, समझ रहे हैं आप लोग, कई हिस्वों में भट जाते, इसलिए आपने देखा, सम्धान दिया गया है, सरुच न्याला है, सुप्रीम कोट है, कम से कम आपको अगर किसी पर भरोसा नहीं है तो सुप्रीम कोट पर तो भरोसा है, उधारन सुरूप, उधारन सुरूप, फ्रांस ऐसा देश है, जो धरम निर्फिक्च और समाविसी होने का दावा करता है, वह इवरोपिय मूल के लोगों को ही नहीं, बल्कि उत्तर अफिका जैसे अन्ने इलाकों से आए नागरेकों क को भी अपने में सामिल करता है, संस्किती और भासा इसकी वे राष्टी पैचान की मात बिसेश्ता है, और सभी नागरेकों से अपिक्चा की जाती है कि वे अपनी जीवन के सारुजनिक पहलूँओं में से, मैं इस इन इस फ्रांसी सी भासा संस्किती से आत्म सार्थ हो जा और इसमें कुछ बिबादों को जर्म दिया है, धार्मिक विस्वास नागरेकों के निजी, छेत का मामला माना है, एक बात दोर याद रखी, आप ही सुचिए, हमारे आपी तो यही है, कि आपके जो भी आप हिंदू है, मुसलिम है, जर्न है, कोई भी जर्म की है, आप से य ऐसा मत करिए जो देश की एकता, खंटता को नुकसान पहुंचा है, या दूसरे के धरम को आप समझे की नुकसान पहुंचा है, समझें, तो यह उम्मीद हमारे नागरेकों से की जा सकती है, वो सभी से सरकार हमारी सभी से उम्मीद कर सकती है, समझें, चिंतन मंतन, प्रूल क्रिसी भूमी जयोगे का 32-32 हिस्ता है लगवक 10 लाग काले किसानों के पास के बाल एक दसमलो 6 करोड हेक्टर भूमी है जो कुल का 38-30 भाग है गोरे लोगों के पास जो जमीन है वह सिंचित अप जाओ है जबकि काले लोगों के पास कम अप जाओ और आशिंचित जम पारेम को जमबॉमबे बार्सी समझते हैं जमबॉमबे में गोरों की आवादी को जन संक्या की 0-6 किती सते हैं 1997 में जमबॉमबे को राश्पती रवर्ट मोगावी ने 1500 बड़े फार्मों पर कब्जा करने की योजना की जमबॉमबे के काले और गोरे नागरेकों के अपने एक तरह से रहने के लिए घर नहीं है उनके पास इतनी भी जमी नहीं है कि घर में बना थके हैं अपने लिए और एक तरफ आप दूसरे लोगों को देखें कि हजारों हेक्टर भूमी पड़ी रहती है उनके पास समझ रहे हैं आप लो तो यह भी भीजवाओ अन्य देशों इसे कुछ स्कूलों ने इसाधार पर आमान कर दिया कि सरकारी सिक्षा के सारणी कित में धार्मिक वितीदों को लाने का मांग लाएं जिनके धर्म इस तरह की रिवाजियों की मांग नहीं करते हैं उनको निसंदे यसी समस्या के सामना नहीं करना पड़ता है साब तोर पर राष्टी है जन्सकिती में सामिल होना कुछ समुहों के लिए अन्य की अपेक्षा आसान होता है और इस तरह का मुद्धा हमारी देश में भी उठता रहता है समझ रहे हैं कि एक खास ड्रेस नहीं पहनना है या सरकारी स्कूलों में आप देखते होंगे धार्मिक दियूं क लेकिन आप देखते होंगे कि हमारे यह एक मामला है आप देखते होंगे हमारे मौलेक अधिकारों में सामिल है कि अगर कोई समुही यानि कि आप समझ लिए यह किसी जाती के आप अपने पैसे से कोई स्कूल खोल रहे हैं और उसमें अपने ही जाती के लोगों को सिक्षा दे रहें तब कोई आपकी इंटर्फियर नहीं करेगा आप पर कोई कितीवन्द नहीं लगेगा लेकिन अगर आप सरकार से मानता पर आप थे या सरकारी से कुछ सहायता ले रहें तब आप पर कानूनी कारवाई होगी और आपको सजाभी मिल सकती है समझ रहे हैं आप लोग नागरिक्ता की नई आवितकों को अनमती देने की कसोटी हर देश में होती है नागरिक्ता बिदान करने में इजरायल या जर्मनी जैसे देशों में धरम या पर जाती है मूल जैसे तप्तों को वरीता दी जाती है एक समय तुर्की मजदूरों को जर्मनी में आने आने और क करने के लिए पुरुसान किया गया था उनकी इस थाई मांग और की की जर्मनी में ही जर्मे और पले बड़े उनके बच्चों को आप ने आप जर्मनी की नागरिक्ता मिल जाने चाहिए इस पर आज भी बहुत जारी है आप एप दीबंदों से समळित कुछ ऐसे उधार रहने जो समावी सी होने का दम भड़ने वाले लोकतंतरिक देशों में भी लगे हो सकते हैं बहारत स्वयन को धर्म निरोपिक छोग तंत्र की राश्र राच्ट कहते हैं, इसलिए धर्म निरोपिक क्यों यह कहते हैं हम लोग और आप देखते हैं, हमारी जो उद्देशी का है पिस्ता होना है, उसमें आपको देखने को मिलेगा, कि हमारे हैं कई धर्म की लोग रहते हैं सब के धर्म का समान भी किया जाता है और सरकार किसी की धर्म में इंटर्फियार नहीं करेगा यानि किसी की धर्म को नीचा गराना उपर उठाना दी सरी एक काम नहीं रहेगा ये नेता करते रहते हैं ये अलग बात है सुतंता अंदुलन की आधर व्यापक था और विविन धर्म, छेत और संस्किती की लोगों को आपस में जूड़ने कि रियास किये गए यही सही है कि जब मुसलिम लीग से संबाद बिवाद नहीं सुलजाय जा सका तब 1947 में देश का विवाजन हुआ लेकिन इससे उस राष्ट राजी की धर्म रिफिक्ट और समाविसी चरित को कायम रखने के लिए भारती राष्टी है कि नहीं से नेताओं के निष्ट निष्चे अकूब और मजबूत ही किया गया है। जिसके निर्मार के लिए बेच पितिवद थी यह निष्ट सम्हिधान में किया है। वहीरे कि बटभारा हो गया हो गया हो है थो इस्थो में हमारा भारत बढ़ गया हो एक पाकृस्तान बढ़ गया हो आज भी आप देखेंगे मुसलिमों को इस्टिती पाकिस्तान से बेद Ride हमारे आप देखिए राष्टपती भी कही हुए और डॉक्टर एपी जी अब्दुल कलाम साथ को ले लीजी आप लो आप सोची पाकिस्तान में अगर वो पैदा हुए होते पाकिस्तान की परिस्तिती पैदा हुई होती तो उन्हें एक क्या बना देती और भारत की स्तिधी में वो पैदा हुए भारत में सिक्छा लिए उन्होंने अपना काम किया और उसे कोई बेदबाव नहीं किया गया समझें और बहतर एक बिग्यानिक भी रहे हैं बहतर राष्ट्पती की समय भी उन्होंने देखा यह सभी को साथ लेकर काम आंगे चलने की बात की लिए समझें भारती समiddahn ने बहुत ही वीविता भूर्ण समाज को समाजवित करने की कोशिस किये इन वीविताहों मैं से कुछ उलेक नहीं है इसमें अनुशूचित जाती हो अनुशूचित जन जाती जैसे वीवितने बेन समदाओं पूर में समानेदिकार से बंचित रही सब्क्राइबूल याजय सत्त्ताक को कि प्रयास को पितिवनवात करता है यह भी मतलब करने का कि सभी को एक जोड़े रहता अवे आपने देखा होगा कि तुई भासी या रहे से मुद्दा उठा था इसका मतलब यह था कि आप सोची एक छेत्री वासा होगी या पी और एक राश्टी वासा हिंधी होगी, समेज रहे हैं? एक चचिव्हासा एक राज्यों ने किया का गए करम्स कि दूभासा पर मतलब ध्यान देगी एक इंगलेस रहेगी दूस्तरी हमारी तमिल जैसे तेल हुआ कुछ भी हो सकती है उनकी अपनी जो भी खास है उसे रखेंगे वो इसका विरोध भी होता है लेकिन भारास सरकार ने आप कहें कि जबर्जस्ती नहीं किए, उन पर मर्जी, नहीं उनकी मर्जी है, कि वो इस तरह का अपना सकते हैं, कायप कर्म नहीं अपना सकते हैं, इसलिए कि उन्हें जोड़े रखा जाया अपने देश में, सांती बनाई रखी जाया, समझें हैं? नागरिक्ता के से सब्मंदित प्रावधना का उलेक समिधान के दूसरे, भाग और संसत द्वारा बाद में पारेक कानून में हुआ है, समझें नागरिक्ता की लोगतांतरिक समावेसी, समावेसी धारणा को अपनाया हैं, भारत में जनम बंस परंपरा, पंजी करन, देशी कर करने करके आप हो सकते हैं, देशी करन या किसी भूख शित का अपने राज में, अब माल लिए इकल पाकिस्तान को हम अपने शित में संब्लीज कर लें, जीत लें एक तरह से कब्जा कर लें, तो उन्हें नागरिक्ता की देगी, भारत की सामिल कर लेंगे, ठीक है, समिधान करने को भासाई अल्प संक्यकों के अधिकारों को भी संरक्षित किया गया है, हालाकि इस तरह के समावेसी प्रावधानों ने भी संगर्स और विवादों को जनम दिया है, महला अंदोलन, दलित अंदोलन या विकासे उजनाओं से विस्थाफिर लोगों का, संगर्स ऐसे लोगों द्वारा चलाया जा रहा है, जो मानते हैं कि उनकी नागर्टा को पूर अधिकारों से वच्चित किया जा रहा है, भारत के अनुभाव से संक्यत मिलते हैं, कि किसी देश में लोकतांत्रिक नागर्टा का एक परयोजना या लक्ष सिद्धी का एक आधर्स है, जैस में मानता हम देखना कि 1900 जो भी देता थे अगर एक गल्ती को इतनी ही जयती कि आगड़ां विल्कुर खतब अगर संभव हो सकता था यह तना करना जाए था मैं इसलिए udर वोजें हूं जान जाएँगे यह आप चीन ही थी देखने को बीगे चाइना अमेरीकी देखने को पुलिया है। आप सोची हम यह यह लि damn i mee हैं। आप सोची कि अगैर आपकी बच्चे में आरकषेओं के बरोग में इसलिए बी देखें आर्थिक रूप से और रक्षेओं मिलना चाहिछ हा इसमें कोई शुरॉत नहीं है। क्योंकि सामान जाती में अभी आपको देखने को मिलेगा कि बहुत गरीब हैं और एक तरह से आप समझें कि दलितों में आपको देखने को मिलेगा कहीं बड़े सक्षे भी हो गए तो क्रेमी लेयर किया अधार ना आई हुई थी लेकिन ये OVC तक्सी में थे समझ रहे हैं मैं मालता हूं कि आपके बच्चे को जो बड़ी वाले बच्चे को दोनों को सिक्षा स्वास्त बच्पन सही उन्हें सभी सोग्धाएं दोनों को बराबर देनी चाहिए और उसके आंगे मुझे नहीं लगटाएगी आपको अरच्चन की जरूवत पढ़ेगी कि अमर्मे अने चबियां उगरती हैं उसमें एसी आ या अफिका के ऐसे लोगों की चबियो सकती हैं जिन्होंने यूरोप या अमेरिका में चीरी चोरी चपिच गुसने के लिए दलाल को पैसे का बहुतान किया हो इसमें जोखें बहुत है लेकिन वेपरियास में ततपत अब आप मोदी सरकार नहीं कह सकते हैं यह गलस सब्द है और आप देखिए कर रहे हो तो आप देखिए कर मोदी पिसासन लिखा करिएगा अभी अमेरिका के कोई भी न्यूश पेपर उठाके देखिए आप कहती थी आप एक वराक वराक वामा पिसासन या डॉनाल्ड ट्रॉम्प पिसासन आप देखिए इस तरह की सब्द जोड़े जाते हुआ सरकार देखिए भारत सरकार होती है अमेरिकी सरकार होती है यह तो 5 साल बाद हड़ जाएंगे, दस साल बाद घट जाएंगे, 20 साल बाद बाद हड़ जाएंगे लेकिन भारत तो हमेशा रहेगा लेकिन नागरेक्ता देने की सरतें भी निर्धायूप करते हैं ये सरतें आंतोपर देश के संविधान और कानून में लिखी होती हैं आवांचे अंखुत्कों को नागरेक्ता से बाहर रखने के लिए राज सत्ता ये तागत का प्रियोग भी करती हैं अगर कोई देश उन्हें स्विकार करने के लिए राजी नहीं होता है तो भी घर नहीं लोड़ सकते तो भी राज भी यह सरडाज ही हो जाते हैं बेसेवरों में या आवेद प्रवासी की रूम में रहने की मजबूर किये जाते हैं करने अक्सर बिकानूनी तोर पर काम नहीं कर सकते हैं या आपने बच्चों को पड़ा लेखा नहीं जी सकते हैं या संपती अरीजित नहीं कर सकते हैं विक्राल हैं कि शाज करने और मदद करने के लिए Butter किया है हमारे देश में भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बनी हुई है सरणायतियों की, ठीक है, नांगरेकों के रूम में कितने लोगों को अंगीकार किया जा सकता है, और इस सवाल पर फैसला करना अनेक देशों के कठिन मानवियो और राजनितिक समस्या बनी हुई है, अनेक दे लोगों को आसाय उपलब्द कराने पर गरब करता है, ऐसा भारत में नें 1969 में दलाई लामा उनकी अनुयाईयों के लिए किया है, और भारत राष्ट की सभी सिमाओं से पड़ोसी देशों के लोगों का प्रिवेस हुआ है, और यह विक्रिया जारी भी है, इन में से अनेक लोग बरसों या पेडियों तक राजबीन व्यक्तिव की रूम में पड़े रहते हैं, सिग्रों में या अभेद प्रिवासी की रूम में, और अंतायर में से अफिक्षकित कुछ को ही नागरेक्ता प्राप्त होती है, ऐसी समस्या है लोग तंत्रिक नागरेकों के उस कि याद रखिए, भारत भालेकों बहुत आग है, हमोग सब का हिन कहा लगते हैं, लेकिन कहां तक हिनम लग इनकी रखिसी में, लुदाव हो लोग इनकी मदत करते महाएं, अब कुछ जांदा ही प्रोब्लम होने लग ही, क्योंकि हमारे पडोसी ऐसने देश से, जो आप आप सोचे, जोग चाइना में मुसलिमों की स्थिथिए है ? जग जांते इसक इसके लिए ही पाकिस्टान में बहुत आसान है यह हमारे पड़ोसी है यह मतलब जाना कोई सीमा का कोई फर्क नी पड़ता है आप लोटा उठा के जाए आप बंगला पहुच जाएंगे और अभी आपको देखने को मिलेगा कि नेपाल के अधिकतर लोग आपको अपने सेरों में देखने को मिलेगा काम करते हुए कई आप म बिवादों के जर्ए पुनर परिभासित की जा रही है और ऐसे गिरे लोगों के लिए इनके पैड़ा घातक होते हैं बे अपने गरा आजनितिक पहुचान और सुरक्षा कराते हैं देशांतर्ण के लिए मजबूर किये जाते हैं क्या नागरिकता ऐसे लोगों की समस्याओ अगर नहीं तो उन्हें आज किस तरह की बिकल्पिक पहचान दी जा सकती है और क्या हमें राष्की नागरेक्ता से अभी सच्छी विस्व जनिन पहचान को प्रक्षान विक्सित करना चाहिए कभी-कभी विस्व नागरेक्ता की धार्ना के लिए सुज्याओ किये गये हैं इससे जुड़ी संभावनाओं पर अंगले खंड पर हम लोग चर्चा करेंगे आप देखें कई संगठन आये हुए हैं मानो अधिकार परिश्द आप देखें UNO समझें मतलब किसलिए बनाए गई इनी समस्याओं का समाधान करने के लिए समझ रहे हैं कि सबका जन्त सभी लोगों का ख्याल लखा जाए WAHO समझ रहे हैं इसलिए कि कम से कम सभी जनता का लखा जा है आज कल संगठन भी आप संगठनों पर भी प्रिशन चिन खड़े होने लगें कि वह भी अपना काम अच्छे से नहीं तर पा रहे हैं और याद रखें संगठनों के बारे में हम लोग ने बड़े ब्रिस्ताल से बात की हुई है पूरा civil service को दियान में रखते तो महत्कूर संगठनों के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सुची बनी हुई है उसमें सभी संगठन अंटले हुए आपके ठीक हो अगर कोई छूटा हो वाई चांस तो आप बताईए उसे भी हम लोग कोसिस करेंगे पूरा करने बिस सुनाम रिखता है नेमिकित उक्तियों पर गौर करें 2004 में दच्चड एसिया के कई देसों पर कहर पाने वाली सुनामी से पीरित लोगों के लिए सहनुवती उसायता के भावोदगार पुड़ पड़े आयंतराष्टी दंद का तानवाना आतंगवादियों को जोड़ने में मदद करते हैं बिबने देसों में पुक्तियों में क्या साजाए उस दुनिया के बारे में क्या बताती हैं जिनमें हम रहते हैं हम आज एक ऐसे विस्त में रहते हैं जो आपस में जुड़ा हुआ है संचार के इंटरनेट टेलीविजन और सेल पॉन जैसी नए नए संसादरों ने उन तक्निकों में भारी विभिन ने हिस्तों की हल्चलों को हमारे एक तत्काल संपट के दारे में लाद दिया हैं अब अपने इस टेलीविजन के परदे पर बिनास और रियुद्धों को होते देख सकते हैं इससे विस्त के विभिन देशों के लोगों में सांजी सारुकार और साहनुबूती विक् कोई घर का मेंबर बाहर भी जा रहा है तो जब वो आये का तभी ख़वर मिलेगी कि वहां की क्या सीची हो सान मतलब क्या वहां चलना है वहां उनका क्या हाल है परिवार का क्या हाल है आज आप देखिए एक मैट में आप कॉल करते हैं जान लेते हैं एक समय ऐसा था कि ATM कार अब नहीं था मेरे पास तो मैं महीने का और कभी-कभी मैं साल वह जाता था पांच्छे महीने के लिए कहीं भी बढ़ने के लिए तो मैं एकटा पैसा ले जाता था समय रहें मैं मतलब इतना आप सुची ऐस तरह से प्रोब्लम रहती थी क्योंकि हर किसी की पास ये टीम की स सब्धा नहीं थी समय है आज तो आपके पास हल सब्धा है आज तो आप एटीम आप देखते हूं पर क्या-क्या सब्धा हो चुकी है आपके पास तो ये तकनीक का फायदा है विस्व नागरिक्ता के समर्थक दलील देते हैं कि चाहे विस्व कुटम और वैस्विक समाज के अभी बिद्धमा नहीं है लेकिन राष्टिय सिमाओं के आरफाल लोग आज एक दूसरे से जुड़ा महिसूस करते हैं बे कहेंगे कि एसिया की सुनामी या अन बड़ी देवी आपदा आपदाओं के पीडितों की सहायता के लिए विस्व के सभी इस्वों से ओड़ा कोई भी आपदा आती है तो समय सभी से कहा जाता है डॉनेट करिये आप लोग और सभी लोग डॉनेट भी करते हैं पैसा भी देते हैं मदद भी करते हैं हंत रहते हैं करोना हमारी में भी आपने देखा है कि किस तरह से पीम फंड बनाए गया और कितने बड़ी मात्रा में लोगों ने मदद किया तरह से और श्री नागरिक्ता की अद्धार्ना मानती है कि हमारी राजसत्त्ता हमें ह collab अरक्षा औधिकार दे सकती है जिनकी हमें आज विसमें गरिमा के साथ जीने के लिए जलूगत है लेकिन राजसत्त्ता की समक्ष्य आज यईसी अलेक समस्य क्या इस परिश्पिदी में रासरता द्वारा कियेगे बैक्तिकत अधिकार लोगों की सुतंता की सुरक्षा करने के लिए परयाप्त है और क्या या फिर क्या मानव अधिकार और विश्च से नागरेक्ता किया उठाना की वो बढ़ने का समय आ गया है एक बात और आपको बता या आप सुची डॉप्टर बन जाएं बेहतर इंजीनियर बन जाएं बिग्यानिक बन जाएं तो यह हर देश चाहेगा कि हमारे यह काम करने के लिए लेकिन जब आप उपजाव एक तरह से कहिए आप देखते होगे कि उपजाव जमीन होती हुआ तो हर बैक्ति उसके लेकिन उस जन्सनक्या को हम लोग फायदा उठा पा रहे ही है कि हमारे देश में देखिए आप लोग की अधिक booked hour उठा पा रहे हैं बिलकूँ लएं एक परिबार में आप एक परिबार का उधारन ले सकते हैं, देश का राजिका छोड़ी है, जिलों का छोड़ी है, एक परिबार में मानलीजे 5 भाई है, पांचों को अगर सिख्षा नहीं दे जाए, स्वास्ती बेवस्ता ना रहे तो आप देखेंगे 2-3,000, 4-5,000 रोपी मे लोग काम करने के लिए तयार हैं आपरे घर में, समझ रहें, इतनी बुरी इस्थिती है, वहीं आप सोचिए कि अगर उस पांचों बच्चों को सिख्षा दी जाए, स्वास्ते बेवस्ता दी जाए, वो पांचों पांच चित में पहुंच जाए कर, तो उस परिबार की इस नजल नहीं आता है, क्योंकि हमारे नेता, जिस कैटेगरी के नेता हैं, उससे ए उमीद दूर दूर तक नहीं किया सकती है, विस अनागरेक्ता की धारणा के आतकारशनों में से, एक यह है कि इसे राष्टी सीमाओं के दोनों, और की उन समस्याओं का मौकाबला करना आसान हो सकता है, जिसमें कई देशों की सरकारों और लोगों की सयुक्त कारवाई जरूरत होती है, उधारं के इससे प्रवासी और राजबीन लोगों की समस्या का सरव की समाधान बाना आसान हो सकता है, या फिर कम से कम उनकी बुनियादी अधिकार और सुरक्षा सुनशित की ज सकता है इन समस्तियाओं के समाधान अंतता सर्फ संबंदी समाज की सरकार और जन्ता ही कर सकती है इसलिए लोगों के लिए आज एक राजी की बहुड़ और समान सदस्तेता महत्पूर है लेकिन विस्व नागरिकता की अउधारना हमें याद लाती है कि राज्चे राष्टी समझदारी से जोड़ने कीज़ूरत है कि हम आज अनतर समिन्ध विस्व मैं रहते हैं विस्वषे के विमिन विस्वेरों की साथ अपने दस्तों मजबूत करें रिष्टे मजबूत करें और राश्च्री सीमाओं के आरपार के लोगों और सरकारों के साहां काम करने के लिए यारूं मिल जोरकर काम करें, ठीक है, यह आपके questions दिए गए हैं इसी फार से, इसे भी पढ़ते रहीगा, और इसकी वीड पेडिया आप आपकी telegram पढ़ लिए, यह दुबावर बात बताओं, आप लोग इन्हें बिस्टार से पढ़ लीजे, NCEIT को एक से दुबार, जब हम तो special books पढ़ेंगे, वहां आपको बढ़े अच्छे से बता दूगा, article यह हो भी है, यहां केवले एक आपकी समझ विक्सित करने के लिए बताए जा रहा है, ठीक है, चलिए आगे एक बहुत ही महत्मूर topic है आपका, और जितना कहें उतना आप समझेंगी राष्टवाद, यह आज की नई सरकार आई हुए तब से जाना मुद्धा मना हुए राष्टवाद का, तो जानेंगे राष्टवाद क्या है, और असल में राष्टवाद क्या होता है, और यह नेता किस तरह से अपना बोट बहुत बटोरते हैं, इसे भी हम लोग देखेंगे, चलिए तो पढ़ते रही है, इंज्वाए करते रही है